असलाम अलेकम यूट्यूव फ्रेंड्स अर्दा चावित के चानल में आप सबका स्वागत है आध मैं बनाने जाती हूं मसाला दूशा मसाला दूशा बनाने के लिए हैंपे मैं एक तवा लिए हूं स्टोव आन करको तवा रखती हूं फिर एक कप फल्ली लेको तवे पर दालती हूं पर ले अच्छे से रोस्ट कर लेते हूं अच्छे बुने जाना अल्रड़ यह चिटनी में बनाई थी नी वही चिटनी चीला में की है अध मासाले बनाने के लिए अधा कप फुटाने एक टमेटा एक पांचे लाल मिट्ची एक तीन प्याजू एक छेसान तो हरी मिट्ची लिएंदा हूं पुटाने अधे कप्पु लेकों मिक्सी को दाल लेता हूं अधे इसा पौडर कर लेना पुटाने आंका अधे फल्ल्याम पुन लेती हूं अधे अच्छे से पुन गई कार्दी फल्ली फिर उसमाईल एक करती हूं दो चमचा आईल हीट होने के बाद हूं एक पैस की डली दालती हूं कटकर को रख लीजा हूं पिर टमेटा एक का एट करती हूं एक पांक छे हरी में एट करें तीन में अच्छे से तेल में पुल लेना हूं पांक छे लाल मेट चली दो डली पैस रख ली दो भी मिक्स करती हूं मिक्सी में जार लेको दाल लिए अब मिक्सी में फिर आले ले लागा एक अच्छा चमच नमा के अट करी अच्छा चता ले जाती हैं दखों पैस्टा मेटा मिटची कलर भी छेंज हुआं हुआ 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 दो मिला को मिक्सी को दाल लेना अधे दाल लेने के बाद हां अधे खोटाने का पावडर फल्ली की चेटनी अधे पैस मिर्ची का खारू तेन रड़ी हो गई चीले दालने के लिए आधे हां आटे में जरा नमक और सोड़ा नमक दाल को मिक्स करती हुआ कि अधे तवह हीट होने के बाद हुआ उस पर दोशा दाल तो हूं दाखो याए ले आट कर यूँ अच्छे से पक गया देखूं दूसरे तरफ पल्ठाती हूं उस तरफ भी पक गया है अब खार लगाती हूं देखूं प्याज लाल मीट्ची नमक दाल को खार बना लेने वह खार आट करती हूं उच्छे से चीले को पूरा लगाना लगाने के बाद उसके पर फुटाने काटा दालती हूं फोल्ल कर दीदे हूं प्लेट में कर लेती हूं मैं दूसरा दाल को बतातु हूं अच्छे से पक गया है खार लगाती हूं मेरे पौडर काटा च्छनती हूं यह भी फोल्ल करका प्लेट में कर लेती हूं प्लेट में दो दो शेदाल लेकर चिटनी भी रखी देखो खटारी में अधे बच्चे टेस्ट करती हूं यह रेसिप आप सभी लोगों को पसंद आए तो लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो अल्लाहोफीस बाई